So welcome again, welcome to Abhimanyu IAS. So बच्चे स्टूडेंट्स, क्या हाल है? हाल तो मुझे पता है CSAT 2023 का पेपर काफ़ी डिफिकल्ट था और उसने कहीं ना कहीं डर का माहौल पैदा किया गया <clears throat> कि ये कर दिया या किया गया, दोनों बातें ठीक हैं। देखो, मैंने लास्ट लेक्चर में आपको एक बिल्कुल एक्सप्लेन किया था कि कैसे एक परफेक्ट स्ट्रेटजी से हम 2024 का एग्जाम इजीली क्रैक कर सकते हैं CSAT का। बट मेरे पास एक क्वेश्चन है, एक्चुअली ये क्वेश्चन आपके लिए नहीं, क्वेश्चन मेरे लिए था। पहले मैं थोड़ी आपको बता दूं कि क्वेश्चन क्या था, उससे पहले थोड़ा बता दिया जाए। देखिए, CSAT का तो civil services aptitude test test है। कई बार बच्चे पूछ लेते हैं सर मैथ पढ़ने की जरूरत क्या है, कौन सा काम आना है? भैया जिसका नाम ही टेस्ट हो गया ना, इसका मतलब UPSC is testing you on every parameter, on each and every parameter कि आप लोग कहाँ तक सक्षम हो उस पेपर के लिए, उस जॉब के लिए। Because IAS की लेवल की जॉब एक कोई आसान जॉब नहीं है, बहुत प्रेशराइज जॉब होती है। समझ रहे हो, आपके कंधों पे भार है, ठीक है। देखो, मेरे पास एक रिजल्ट कार्ड है जो बहुत दुखदाई है मेरे लिए, क्योंकि CSAT 2023 का जो अटेम्प्ट था शायद कईयों के लिए लास्ट अटेम्प्ट हो सकता है, होगा भी कई स्टूडेंट्स के लिए। उन्होंने बहुत अच्छे से तैयारी की होगी, काफ़ी लंबे समय से तैयारी भी कर रहे होंगे, बट सिर्फ और सिर्फ मेंस में डिस्क्रिप्टिव के लिए या आगे किसी एग्जाम के लिए उन्होंने लिख लिख के बहुत मेहनत भी करी होगी, है ना। बट उनका सपना कहाँ टूटा? जैसे ये बच्चा, मैं बात करूँ पेपर वन में एक सौ उनतीस मार्क्स, सौ मार्क्स, एक सौ दस मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स माने जाते हैं, but he और she got how much, one twenty nine marks out of two hundred. But दुखदाई बात क्या है कि CSAT में सिर्फ या पेपर टू में सिर्फ कितने मार्क्स हैं, 58.33। चाहिए कितने, 67 के अराउंड मार्क्स। सो सिर्फ तीन या चार क्वेश्चन और अगर इस बच्चे के होते तो मुझे लग रहा है ये बच्चा आज एक आईएएस बनना चाहिए था, क्योंकि पेपर वन में जब इतने अच्छे मार्क्स हो ना तो फिर आप उम्मीद करते हो कि पेपर टू आपका अच्छा होना चाहिए। बट यहाँ पे क्या गलती थी पता है? <coughs> What was the major जो इस बच्चे ने गलती की, पता है? यही क्वेश्चन है, what is the right time to start preparation for UPSC CSAT। <coughs> ये मुझे भी रिसेंटली एक स्टूडेंट ने पूछा कि सर एक बात बताइए कि मैं कब CSAT की तैयारी शुरू करूं। तो मैं कहा ठीक है, मैं आपको जवाब जल्दी मिल जाएगा, उस बच्चे को जवाब मिल जाएगा इस वीडियो के थ्रू। अगर आपका भी ऐसा कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं डेफिनेटली उसका बहुत अच्छे तरीके से आपको जवाब दूंगा बढ़िया से, ठीक है। देखो होता क्या है, जब मैंने 2023 का, देखो 2023 की बात करें, है ना, जो अभी आपका एग्जाम हुआ है, That exam was difficult level, अच्छे खासे लेवल का पेपर था। बट मैं फिर वही बात दोहराऊंगा कि 10 से बारह हज़ार बच्चों ने पेपर क्लियर नहीं किया। यार हमारे पास भी इतने सारे स्टूडेंट थे, हमारे पास भी वीकली मॉक टेस्ट होते थे, तो मैक्सिमम मेरे पास वो बच्चे थे, जब मैंने बात की बच्चों से जो क्वालिफाई किया, जिन्होंने नहीं क्वालिफाई किया उनका मुझे पहले ही पता था, क्योंकि they were not serious about their mock test, they are not serious about their classes. But जो बच्चे सीरियस थे, जो रेगुलर क्लासेस लगा रहे थे, छः आठ महीने से पढ़ रहे थे कि सी सेट की वजह से कहीं मेरे करियर का या मेरी लाइफ का एक साल ना खराब हो, बिकॉज क्या पता ये जो स्कोर कार्ड मैंने आपको दिखाया, क्या पता ये लास्ट अटेम्प्ट हो बच्चे का, उसने जीएस में इतनी मेहनत की, बट सिर्फ और सिर्फ सी सेट में मैथ reasoning इंग्लिश में तीन या चार नंबर या तीन या चार क्वेश्चन गलत की वजह से उसका पूरा साल खराब हो गया, पूरी जिंदगी ले चली गई उसकी। कहाँ तो उसने आईएएस बनना था, कहाँ वो अब नहीं है, क्योंकि वो नहीं कर सकता, अब वो आईएएस नहीं बन पाएगा क्योंकि लास्ट अटेम्प्ट था। तो आप लोग भी क्यों अपने अटेम्प्ट खराब कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ सी सेट की वजह से? मेरे को पता है मेंस की सबकी अच्छी तैयारी होती है, बहुत अच्छे अच्छे से आपने तरीके, बहुत अच्छे अच्छे से आपने किया हुआ है मेंस की प्रिपरेशन, जीएस को बहुत अच्छे से पढ़ा, बट वाई, क्यों आपको ये लगता है कि लास्ट के दो महीने में अगर मैंने सी सेट पढ़ लिया तो काम चल जाएगा? वाई? मुझे इस बात का जवाब आपसे चाहिए स्टूडेंट्स, वाई? और कमेंट सेक्शन में लिखिएगा क्यों आपको ऐसा लगता है कि लास्ट के डेढ़ से दो महीना पढ़ने पे, लास्ट के एक महीना पढ़ने पे मेरा सी सेट डेफिनेटली क्वालिफाई होगा, जबकि ये गलत अप्रोच है आपकी। जिस तरीके से आप जीएस को पढ़ते हैं उसी तरीके से आप सी सेट को भी इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी आपको, क्योंकि जब तक आप ये क्लियर नहीं करोगे आप मेंस के लिए अपीयर नहीं हो सकते किसी भी हालत में। I don't know कि 2024 में क्या ट्रेंड रहने वाला है, क्या डिफिकल्टी लेवल रहने वाला है, बट मैं इतना वादा करता हूं जो भी डिफिकल्टी लेवल होगा उससे हम मिलकर लड़ेंगे और उसे क्रॉस करेंगे। बट ये जब ही हो सकता है जब आपकी डेडिकेशन, मेरी मेहनत, आपके क्वेश्चन, मेरे उत्तर एक सही लेवल पे आके टकराएंगे। समझो इस बात को, व्हाट I am saying. ये पॉसिबल कब है? जब आप लोग डेडिकेटली सीरियसली तैयारी करोगे। और यूपीएससी एक पेपर नहीं है, it's a passion, it's a passion. सिर्फ इसलिए मत पढ़ो कि बता सको कि I am preparing for UPSC, इसलिए पढ़ो कि I have to crack UPSC, मुझे यूपीएससी की जॉब चाहिए। छोटे होते हुए हम क्या करते थे, छोटे बच्चे थे ना, कोई चीज नहीं मिली रोना स्टार्ट कर दिया, जिद कर ली, चाहिए तो यही चाहिए वरना नहीं चाहिए। आज वो जिद कहाँ है स्टूडेंट्स, कहाँ है वो जिद? क्यों इतने बच्चों ने तैयारी ऑलमोस्ट ये सोच के छोड़ दिया यार सी सेट इतना क्वालिफाई नहीं हो पा रहा तो कैसे होगा? क्यों? रीजन, रीजन क्या है? उनका लैक ऑफ कंसंट्रेशन टूट चुका है।
लैक ऑफ कंसंट्रेशन करने का मतलब है कि आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, एक डर बैठ गया कि यार कैसे होगा, कैसे, हाउ। बट जो करेंगे वो भी तो आप में से ही है, वो किसी दूसरे ग्रह से तो आए नहीं या कहीं और से तो आए नहीं, वो भी तो स्टूडेंट करेंगे। वो अभी से जागरूक हैं, वो अभी से पैशनेटेड है इस बात को लेके कि आई हैव टू डू, मुझे करना है जैसे मर्जी, चाहे मैं अठारह घंटे पढ़ूं, चाहे मैं बीस घंटे पढ़ूं, चाहे मैं चौबीस घंटे चौबीस घंटे पढ़ूं, मुझे करना है तो मुझे करना है, दैट्स इट। अगर ये जज्बा, ये लड़ने का जज्बा आपके अंदर है, तब आप एक आईएएस ऑफिसर बनने के लायक हो, वरना अपना टाइम खराब मत करो, माँ बाप के पैसे मत खराब करो। <coughs> क्योंकि अगर बुझे दिल से तैयारी की ना, बुझा हुआ दीपक कभी रोशनी नहीं देता, ये बात याद रखना। बुझा हुआ दीपक कभी रोशनी नहीं देगा, वो अंधेरे का ही साथ ही है एक तरह से। जला हुआ दीपक की मतलब अपने अंदर लॉ जलाइए, अपने अंदर एक पावर क्रिएट करो कि मुझे करना है, बस करना है तो करना है, दैट्स इट। सोच, अब नेगेटिविटी भगाओ अपने अंदर से। जो बातें करते हैं आसपास स्टूडेंट, यार ये तो बड़ा मुश्किल है, बोल दो उनको नहीं मुश्किल है, जो बच्चा कर रहा है वो भी तो हमारे जैसा ही है। ये सोचना बंद करो कि यार दसवीं तक तो मैथ पढ़ा कैसे होगा सीट, बंद करो ये चीजें सोचना बंद करो। मेहनत करोगे आप लोग, ग्रेजुएट हो कोई पोस्ट ग्रेजुएट है, यार क्यों सोचते हो इन चीजों को? ये सोचना स्टूडेंट्स बंद कीजिए कि कैसे होगा, क्योंकि जब तक करोगे नहीं जब तक होएगा नहीं। तो मेरे क्वेश्चन का आंसर क्या है, जो बच्चे ने मेरे से पूछा what is the right time to start for preparation UPSC CSAT, आज सही समय अभी, क्योंकि अगर थोड़े टाइम के बाद आप सोचोगे वो प्रेशर बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा। बच्चों के मॉक टेस्ट में आंसर आ रहे होंगे आपके। सबसे बड़ा रीजन पता है फेलियर का क्या सीसेट में, कि एक बच्चा जो शुरू से सीसेट थोड़ा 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 पढ़ता आ रहा है, वो कहता है ना बूंद बूंद से सागर भरता है, उसने बूंद बूंद से अपना सागर ऑलरेडी भरा हुआ। जब वो रोज सीसेट की तैयारी कर रहे हैं, जब वो रोज या हफ्ते में दो तीन दिन भी अच्छे से तैयार, चार दिन भी तैयारी कर रहा है, तो उसको पता चल जाएगा कौन कौन सी चीजें डिफिकल्ट है। वही आप दो महीने में कैसे कर लोगे? तो उसने अभी से अपने वीक पॉइंट्स को अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाना शुरू कर दिया है। एक बच्चा पूरे साल में दस महीने बारह महीने मेहनत कर रहा है, आप दो महीने में कैसे कर पाओगे, जबकि और कुछ भी पढ़ने के लिए। तो क्या उन चीजों को छोड़ दिया जाएगा? नहीं। अगर आप बिना अपने किसी जीएस के एग्जाम की तैयारी को छेड़े बिना तैयारी करना चाहते हैं तो जुड़िए मेरे साथ, जुड़िए abhimanu IAS के साथ, जो पच्चीस साल से लगातार टॉपर्स क्रिएट कर रहा है। रीजन यही है, हमारे मैक्सिमम बच्चे सीसेट में क्वालिफाई कर जाते हैं, रीजन यही है, क्योंकि थ्रू आउट हम उनसे बात करते हैं, हम उनसे पूछते हैं आपका वीक सेक्शन मुझे आप बताएँ। समझ आई बात? कैसे जुड़ेंगे मैं बता देता हूं आपको।
We are starting a live batch. ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों रहेगा आपके पास। टाइमिंग रहेगी इसकी दोपहर को तीन से साढ़े चार, ताकि आप आराम से अपना अपना पढ़ सकें और आपको शाम को भी टाइम मिल जाए पढ़ने के लिए, ठीक है। ये फोर डेज अ वीक रहने वाला है। टोटल वन एटी प्लस लेक्चर होंगे इसमें। नाइन्टी लेक्चर्स तो आपको लेक्चर हॉल में मिलेंगे, जैसे फिफ्टी क्वांट के लेक्चर्स मिलेंगे मेरे साथ आपको, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह इंग्लिश के। उसके साथ आपको एडिशनल वन एट्टी प्लस में वो नाइन्टी प्लस क्या मिल रहा है, ये है आपके पास पंद्रह प्रीवियस ईयर लेक्चर्स मिलेंगे स्टूडेंट्स आपको, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन मिलेगा पचास plus, fifty plus, it's a big number and it's a big positive, वो एक पॉजिटिव बात है। उसके बाद थर्टी लाइव मेंटरशिप मेंटरशिप आपको सेशंस मिलने वाले हैं और आपके पास डाउट सेशन रहेगा weekly on Zoom. So please अपना टाइम खराब मत कीजिए। उम्मीद करता हूं बेटा आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा, जिस बच्चे ने भी मुझसे क्वेश्चन पूछा था। सो, अगर आपके माइंड में ऐसा कोई क्वेश्चन है ना, कोई भी क्वेश्चन है, तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, डेफिनेटली मैं उसका एक अच्छा सा आंसर दूंगा आपको, सो that कि आपका माइंड खुले। डरना बिल्कुल नहीं है, बस करना है, दैट्स इट। इतना सोच लिया तो हो भी जाएगा। बस नेगेटिविटी को भगाना है, पॉजिटिविटी को लेकर आना, दैट्स इट। इतना सोचिए कि मुझे करना है, बस बड़ों का आशीर्वाद होगा तो सब अच्छा होगा। चलिए इस उम्मीद के साथ आप जुड़ेंगे हमारे साथ। और इस बैच की अगर कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए हो तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। लिंक आपको सारे के सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, bye bye, take care. तो साइड हो जाता हूँ, नंबर आप नोट कर लीजिए, ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो टीम पूरी तैयार है आपके कॉल्स की वेट करती है। Thank you, bye bye, take care. और प्लीज़ ध्यान रखिए अपना और खुश रहिए और टेंशन को छोड़ दीजिए। abhimanu IAS के जुड़िए और भविष्य सुनहरा कीजिए। Thank you.